अब आप सभी का मैंट सभी जैसिंग में बहुत-बहुत स्वागत हैं हम बात करें ते पर मुठी संद के बारे में तेकर अभी तक चार लेक्चर हो चुके हैं जितने लोगों ने अभी तक नहीं देखा वो देख लें तभी ये वीडियो अच्छे समझ में आने वाली है आज हम बात करने वाले हैं सर्कूलर सेटिंग के बारे में ठीक है न एक गोल मेच के तरफ चारो तरफ कैसे कैसे बठाया जा सकता है या क्या कंडिशन होती है और क्यों कंडिशन होती है यह आज आप सीखेंगे आप लोगों ने उसका डायरेक्ट फ़र्मोला रटा होगा लेकिन क्यों होता है और कब कब वह फ़र्मूले में चेंजिस होगे यह पी आप देखेंगे ठीक है तो उसके लिए वीडियो ध्यान से देखते रहिएगा और जितने लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिया ठीक है ना आज एकदम मज़ा आने वाली इस वीडियो मे ठीक है यह रहा आपका पिछले दिन का होमवर्क ठीक है ना परमोट सेजन 04 चार नंबर की जो वीडियो थी उसका लास्ट में मैंने यह होमवर्क दिया हुआ था कह रहा है कि एक क्रिकेटर है जो कितने तरह से डबल सेंचुरी लगा सकता है आज IPL आ रहा है देखो कौन से टीम डबल सेंचुरी लगाती है ठीक है ना जबकि 6 और 4 से ही सेंचुरी लगाना है ठीक है ना हम बिना रूल के भी लगा सकते हैं और कैसे लगाएंगे उसको भी हम देख लेते ठीक है ना कैसे लगाएंगे? माल लेते हैं कि X 6 लगाया होगा और Y force लगाया होगा कुछ भी कर लेते हैं ठीक है ना मालो कि 4 X plus 6 Y equal to 200 हमें बनाना है मतलब ये क्या है number of 4 ये क्या है number of 6 कितने 6 लगा है कितने 4 लगा है ठीक है तो हम यहां से x की value देखेंगे यहां से x की value अगर हम find out करना चाहे है तो x equal to क्या होगा 100 minus 3y by 2 ठीक है इतनी clear आपको दिख रही होगा यहां से आप पहले equation से 2-2 common करके कटा सकते हो उसके बाद ये वाला x equal में ने direct link दिए एक बाद बताना है कि number of force आधा चौका थोड़े लगाएगा या half 6 थोड़े मारता है कोई जब भी मारेगा तो एक complete 6 लगाएगा एक complete boundary होगी ऐसा तो नहीं नहीं कि वो बैट से लगाया और हवा में गेद गई और उपर ही अटक गई बीच में जाके वो जब भी गया होगा तो या तो 6 कया होगा ठीक है न? कहीं ने कहीं तो गिरा होगा न? अगर बीच में गिरता है catch होता है या 2 run, 3 run, 1 run जो भी होता है उसकी बात अलग है लेकिन अगर बाहर गया 6 जाएगा, बीच में जाके अटकेगा नहीं मेरे कहने का मतलब यह है कि X और Y की value integer में होनी चाहिए positive integer में होनी चाहिए सीधी सीधे बोल जाए तो natural number में होनी चाहिए टिक न? X and Y की value ऐसा नहीं है कि Y की value 1.5 आजाए X की value 2.36 आजाए ऐसा कुछ नहीं होने वाला जब भी आयागा तो X की value complete आएगी ठीक है न? X के आए कितने चौक के लगाए Y के आए कितने 6 लगाए ठीक है न? तो यह इसकी numbering count करनी है तो मैं वही बोल रहा हूँ कि जबी भी वह 6 लगाएगा यह 4 तो complete number में लगाएगा तो एक बात और देखना है कि अगर Y की value अगर हम 1 put करते हैं तो 97 by 2 होगा जो की 97 by 2 divisible नहीं होगा यहां से आपको दिख रहा होगा ठीक है Y की value हम odd number नहीं रख पाएंगे यहां पर ऐसा दिख रहा है हमें इस question से हमें यह दिख रहा है कि Y की value odd number में नहीं रख पाएंगे मतलब विसम संख्या में नहीं हो सकती तो sum संख्या में होगी ठीक है और तब ही तक होगी जब तक X की value कुछ न कुछ positive मिल रही है negative नहीं मिलना चाहिए minus 3 चौके कोई लगाता है minus 2 चौके minus 2 चौके ऐसा होता नहीं तो तब तक Y की value put करेंगे जब तक हमें positive आ रहे है तो देखो यहाँ पर orally सोच सकते थे Y बराबर 2 put हो सकता है 4, 6, 8, 10, 12 ऐसे कहां तक put हो सकता है 16 तक put हो सकता है अगर 32 रखेंगे तो 96 होगा ठीक है ना 32 रखेंगे तो 96 होगा 100 में 96 जाएगा 4 बटे 2 यानि की X की value 2 आती रहेगी हम यहाँ पर यह देखना चाह रहे है कि Y की value कितनी put कर सकते है Y की value 2, 4, 6, 8, 10 ऐसे करते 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 32 तक put कर सकते है यानि फिलहाल 16 value हो सकी है ठीक है ना Y की value यह भी हो सकती थी 0 लेकिन हमें 4 भी लेना है और 6, 6 भी लगाना है और 4 भी लगाना है तो आप Y की value 0 ले रहे हो यानि कि आप छक्का नहीं लगा रहे हो 6 नहीं लगा रहे हो ठीक है ना तो y की value हमें 0 नहीं लेना यहाँ पर तो y की value हम 32 तक ले सकते हैं अगर y की value अगर हम 34 लेना चाहें तो 34 गूड़े 3 करेंगे तो 102 हो जाएगा 100 में से 102 नहीं कटेगा तो आप देख सकते हो कि y की कुल कितनी value है यहाँ पर 16 तो 16 तरीके से वो 14 और 6 लगा सकते हैं ठीके नहीं लगा करके double century बना सकते हैं ठीके आपको यह clear हो गया होगा without formula कुछ नहीं था क्यवल यहाँ से equation से हमें thinking थी ठीके चलो हम देखते हैं कि circular setting क्या होता है बई चलो यह है हमारा question circular setting का मैं यहां से इसकी theory बता दिता हूं कि कैसे होता है क्यों होता है उसके बाद हम question solve करेंगे for example मैंने एक question लिया होगा कि how many round necklace can be made using 10 different color bits thus अलग-अलग रंग की मोतियों से एक माला कितने तरीके से बनाए जा सकती है और दूसरा उसी में question है कि 10 members are to be seated in a round table then how many arrangements are possible ठीके तो कितने arrangement possible है यहां पर यह दिया हुगा है ठीके उसके बाद आ जाते हम इसको थोड़ा सा detail में समझ लेते हैं ठीके चलो detail में कैसे समझ लेते हैं इसको देखना एकदम आराम से समझ लोके कि यह क्यों होता है और जो divide by two किया जाते है वो क्यों होता है सब कुछ क्यों होता है हर एक क्यों का जवाब मिल जाएगा ठीके एक सर्कील है ठीके न सर्कील पर दस विख्तियों को बैठाना है टेके ना कितनी लाइन हो चुके 3 और 2-5 1-2-3-4 टेके न 1-2-3-4 4 लाइन हो चुके एक लाइन और खीज लेते हैं माल लेते हैं कि यह सारा कर सारा equal distance में बैठा हुआ है तो एक बात बताना कि यहां पर 10 लाइन है 10 पॉइंट है टेके न एक, दो, तीन, चार, पॉइंट तो ये दस भागों में बटेगा टेक है न, टोटल 360 डिगरी का होता है तो दस भाग में बटेगा 36 डिगरी आएगा कहने का मतलब यहाँ पर कि 10 तरह से सिमेट्री बनाई जा सकती है टेक है न यहाँ से 10 लाइन अप सिमेट्री खीची जा सकती है इसका मतलब कि हमें 10 से डिवाइड करना होगा जो हमने पहले बात किया था कि 10 लोग है टेक है न, 10 पॉइंट भी है टेक है न, ऐसे देखो 10 लोग है और 10 पॉइंट भी है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 लोग है, 10 पॉइंट है तो 10 फैक्टोरियल तरीके से बैठाया जा सकता है लेकिन 10 सिमेट्री होने के वज़े से 10 तरह से वो पता नहीं चलेगा कि किदर से बैठे होगे इसलिए 10 से डिवाइड हो जाएगा अब इसको डिवाइड करोगे आप तो 9 फैक्टोरियल ही आएगा तो यह लाइन अप सिमेट्री होने के वज़े से 10 से डिवाइड कर लिया जाता है यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको क्लियरली लिखा हुआ मिलेगा आप इसका स्क्रीन सॉट एकदम आराम से ले सकते हो क्या लिखा हुआ है इंगलीस में देखना लुक आप यह इसका मैंने हिंडी नहीं बनाया हुआ है ठीक है न यहाँ से इसका ट्रांसलेशन मैंने किया हुआ है ठीक है तो इतने दो लाइन की केवल इंगलीस है ठीक है इसकी हिंडी नहीं look at the axis of symmetry जो मैंने बनाया हुआ था ठीक है कैसे यह जो एक्सिस आप सिमेट्री है यह दर नेकलेश और डेक्स आर सिमेट्री तो रोटेशन आप 36 डिग्री मैंने बोला ना कि 36 डिग्री का यह है यह बात आपको क्लियर हो गई होगी ठीक है अभी आगे की बात देखते हैं कह रहा है हिंदी में देख लेना भी इसके आगे से गुजरने वाले धूरी के चारो और 180 डिग्री तक घुमाने के लिए हार अधिक सम्मित है इंग्लिस में आप अगर देखोगे तो और कलियर हो जाएगा जो नेकलेस होता है इस का इसे होता है पहले बनाएंगे पहले नेकलेस ऐसा रहाएगा आप इसमें मोती डालोगे कैसे डालोगे, कहां से डालोगे नेकलेस ऐसे भी रहेगा तो आप ऐसे कहले तो कि नेकलेस ऐसे मैंने बना दिया अब इसको गुह ना सुरू किया इसको मोती डालना सुरू किया ऐसा कुछ नहीं होता है इसको मठी डालोगे तो नेकलेस को ऐसे समझा जाता है इस चेप में वह भले आप कैसे भी डालो तो एक बात बता ना कि जैसे हमने यहां पर यूज किया हुआ है रेड येलो ब्लेक ठीक है उसके बाद वह भी कर लेते हैं ग्रीन उसके बाद वाइड ठीक है उसके बाद मैंने क्या किया कि ये आपको दिखाया दिखाये भी ना मैंने गो लिया ठीक है तो अगर मैं इसको पलट दू ऐसे इसी माला को ऐसे पलट दू उपर वाले के तरफ से यहां पर दिखेगा रेड यहां पर दिखेगा यलो यहां पर दिखेगा ब्लू या ब्लेक ज बी दिखेगा यहां पर जी दिखेगा और यहां पर वाइट दिखेगा ऐसा दिखेगा तो यहां पर लाइन अप सिमेट्री एक ही हो रही है न एक इधर से एक इधर से ठीक है यहां पर अगर सेंटर देखा जाए तो एक पॉइंट यहां पर हमारा बंद रहा था और एक पॉ दूसरा, ठीक है न, 180 डिग्री की सिमेट्री है, जैसे पिछले वाले कुश्चन में 360 में 36 डिग्री की सिमेट्री थी, यानि कि 10 पार्ट से हमें डिवाइड करना था, वैसे ही यहाँ पर 360 डिग्री में 180 डिग्री की सिमेट्री है, इसलिए हमें 2 से डिवाइड करना पड़े ह ठीक है यहाँ पर यही बात लिखी हुए इसको आप लोग एकदम अराम से ध्यान से समझ सकते हो चलो अभी मैं इसका formula लिख दिये था ठीक है न अगर केवल circular sitting हो केवल circular sitting हो तो उसमें जो formula होता है n-1 का factorial होता है ठीक है न लेकिन अगर हमें garland बनाना हो माला बनाना हो ठीक है अगर हमें माला बनाना हो या जिसकी पहचान यहाँ पर line up symmetry के वज़े से हम divide कर रहे हैं अगर माला बनाना हो तो n-1 factorial में हम divide कर देंगे 2 का ठीक है न यह बात ध्यान देते रहे न ठीक है एक बात और ध्यान देने वाली होती है कि जो circular sitting होता है ठीक है न circular जो sitting होता है उसमें मैं एक बात और इसमें नया बता देना चाहता हूँ जितने लोग नहीं जानते होंगे वो सुन लेंगे क्या कि जैसे circular sitting होता है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर ऐसे बैठाया जाता है कहने का मतलब मैंने A को बैठाया B को बैठाया, C को बैठाया, D को बैठाया वगर वगर E को, F को, G को, H, I, J को बैठाया ठीकिन ऐसे ही बैठाया जाता है एक और तरीका तो हो सकता है मैंने ऐसे बैठाया तो ऐसे भी तो बैठा सकते थे हम A को, B को यहां पर B को, C को, D, E, F, G, H, I, J ऐसे नहीं बैठा सकते थे बोलो भाई ऐसे भी तो बैठा सकते थे तो यह दोनों तरीके से बैठाय जाता है clockwise और anti-clockwise ठीक है न यहां पर हम clockwise और anti-clockwise दोनों बैठाते हैं तो यहां पर एक बाद तेखने के मिलती है कि A के बगल में B आया है clockwise बैठा रहे हैं तो anti-clockwise बैठा रहे हैं तो भी भी आ रहा है यानि कि अगर एक ही बेश्था को clockwise में बैठाय जा और anti-clockwise में बैठाय जा है ठीक है ना तो हाँ पर दो अरेंजमेंट बनते हैं बिल्कुल अरेंजमेंट दो बनते हैं यानि कि सर्कुलर जो सिटिंग होता है वो अल्रेडी दो अरेंजमेंट होता है कौन-कौन सा एक क्लॉक्वाइज ठीक है ना एक एंटी क्लॉक्वाइज ठीक है तो यह भी ध्यान दे चलेंगे कि जो circular sitting होता है clockwise होता है और anti-clockwise भी होता है ठीक है चलो हम आज का question करते हैं यहाँ पर जैसे यह वाला question था इसका answer क्या था how many way are necklace necklace को कैसे बैठाया जाता है बैठाया जाता है ज़स सकता है 10 में से 1 factorial घटा करके 2 से divide कर देंगे यह क्या है necklace है याने कि 9 factorial by 2 और जो 10 member है इसको circular sitting अगर हमें बनाना हो इसको तो इसका क्या होता है answer केवल n-1 factorial याने कि 9 factorial होगा इसका answer यह था अभी इसका अगर हमें देखना हो कह रहा है कि कुल मिलाकर 4 लड़को और 4 लड़कियों को गोल में इसकी 4 तरब बैठाना है ठीक है चलो इतने ही रहने देते हैं हाँ और आसपास बैठाना है और इसमें condition क्या दी गई है ताकि कोई भी लड़की एक साथ न बैठे अच्छा एक साथ न बैठे और 4 ही है चलो यह मैंने circular sitting बना दी और यहाँ पर मैंने कर दिया B1 बॉय को मैं बैठा रहा हूँ B2 ठीक है यहाँ पर B3 और यहाँ पर बॉय नंबर 4 चोथे नंबर वाले बॉय को बैठा दिया ठीक है चलो तो अब हमेरे पास बैठाने के लिए जगा क्या बच गए एक दो तीन चार यहीं पर बैठाएंगे तब ही लड़किया क्या होगी एक साथ नहीं आएंगी देखो यहाँ पर लड़कों के साथ कंडिशन नहीं दिया हुआ था इसलिए मैंने पहले लड़कों को बैठा दिया जैसा कि हम linear arrangement में करते थे तो पहले अगर हमें 4 लड़कों को बैठाना था फिलहाल कोई आया नहीं हुआ था ऐसे देख लो हमने 4 लड़कों को बैठाना से सुरू गया B1, B2, B3 और B4 इन 4 लड़कों को सर्कुलर सीटिंग में कितने तरीके से बैठा सकते हैं N-1 factorial यानि कि 3 factorial तरीके से अब जब लड़की आएं तो उनके लिए उनके पास जग कितनी हैं एक, दो, तीन और चार बीच बीच में ही बैठेंगी चार लड़किया हैं चार जगए हैं तो उनके कितने तरीके से बैठाया जा सकता है चार factorial तो ये इस कुस्टन का आंसर है तीन factorial इन्टू चार factorial तो ये क्लियर हो गया हो गाए थी चलो अगले कुस्टन पर चलते हैं बिल्कुछ छोटा-छोटा कुस्टन ये एक दम आराम से बन जाता है आभी आगे देखने इसमें ये थोड़ा सा समझने वाला कुस्टन था जीस तरीके से, कितने तरीके से, जीस तरीके नहीं है इन हाव मैने वे एट बॉज और फाइव बस को सर्कुलर सिटिंग में हम बैठा सकते हैं कि ताकि कोई भी दो लड़की साथ ना आए आगे कोश्टन और अच्छे हैं लेकिन ध्यान से समझते चलने कोई भी दो लड़की एक साथ ना आनी चाहिए ऐसे बैठाना है तो लड़कियों के साथ कंडिशन दिया हुआ है ना लड़कों के साथ थोड़े दिया हुआ है तो हमने क्या कर लिया बी वन बी टू बी थ्री बी फोर टेकर ना बी फाइब लिए सिक्स बी सेवें और वी एट आठ बॉइस को सर्कुलर सीटिंग में कितने तरीके से बैठा सकते हैं साथ फेक्टॉरियल तरीके से अब पाँच लड़किया है आठ जगह होंगे जगह कौन से होंगे यह वाला एक जगह होगा खाली यहां पर एक जगह बैठा सकते हैं यहां पर यहां पर भी बैठा सकते हैं बॉइस के बीच में बैठा सकते हूँ आठ बॉइस थी तो बीच में इनके आठ जगह भी होगा ठीक है तो आठ जगह पर अगर हमें पांच लोगों को बैठाना है तो कितने त पाच लोगों को अरेंज भी कर सकते हैं 5 factorial तरीके से ठिक है तो यहां पर आप answer देखोगे तो 7 factorial ठिक है न और ये भी 5 factorial है ये 5 factorial ये 5 factorial कटे गा ये आ जाएगा приб इंटू 8 ! अपन 3 ! फेक्टोरियल क्या होता है ? 8P5 ठीक है ? यह होता है तो 7 फेक्टोरियल इंटू 8P5 ऐसा option में नहीं है तो None of these हो जाएगा 8 factorial से सारे के सारे question में शुरुवात है तो यहां पर यह बात भी ध्यान देने वाली थी चलो अगले question पे चलते हैं कह रहा है कि 5 American और 5 Indian है तो circular sitting पे बैठाना है कि वो alternate पे हो कुछ नहीं करना है पहले Indian को हमने बैठा दिया I1, I2, I3, I4 और I5 इनको कितने तरीके से हम बैठा सकते हैं 4 factorial तरीके से ठीक है ना उसके बाद 5 जगे हैं 5 American बचे हैं तो वो 5 factorial तरीके से बढ़ जाएंगे हो गया इसका answer अगला question यह वाला question बहुत important है ठीक है ना क्योंकि इसमें इसकी language ही नहीं यह वाला यह वाला तो important है ही इसके बाद वाला भी बहुत ज़्यादा important है साथ बिक्तियों के एक मेज के चार ओर कितने तरीके से बैठा सकते हैं ताकि सभी को किसी दो तरीके से एक ही पोडोसी की ब्योस्तान ना हो इंग्लिज में इसको समझा साथ जा सकता है तो number of way can 7 person seat around a circular table ठीक है केतने तरीके से बैठाय जा सकता है साथ लोग है ना तो 6 factorial तरीके से बैठाय जा सकता है So that इसके बाद condition लगा है All said not have the same neighbor in any two arrangement ऐसा भी है any two arrangement ही हमें समझना था ये कौन से two arrangement होते हैं एक clockwise वाला और एक anti-clockwise वाला तो clockwise वाले में और anti-clockwise वाले में same neighbor in any two arrangement ये same neighbor नहीं होने चाहिए मतलब एक बार जो पडोसी हो गया वो दूसरी बार नहीं आएगा यानि कि अगर हम anti-clockwise clockwise बना लिए तो anti-clockwise की हमें ज़रूरत नहीं होगी यानि कि आधा हो जाएगा जितने भी बेवस्ता है जितने भी arrangement है वो क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा तो हम आधा बना लेंगे ठीक है ना 6 factorial का मतलब 720 होता है या बटे में दो कर लेंगे तो 360 हो जाएगा हमें केवल clockwise का लेना है था पूरा arrangement नहीं लेना था यहाँ पर यही समझना था ठीक है ना यहाँ पर बोल रहा है कि have not sell not have the same neighbor in any two arrangement आई एक बार जो पोडोसी हो गया वो दूबारा नहीं होना है ठीक है आगे चलते हैं लाष्ट कॉस्सन आसका बहुत ही यह सांदार कॉस्सन है इसकी language पर ही बहुत जादे लोग फश्जाती है ठीक है देखते रहे ने इसको कैसे सॉल्प करना है उन तरीकों की संख्या ग्यात करने जिसमें छे लड़के और छे लड़के ओके गूल मज़के तब बैठाय जाता है और सुदें लोट वर्षी टूगेदर टेकनर नोट विए जिप्टोगेदर या मेंगे जल के साथ क्रिशन इंट वौट एक लर्ड़ गल दो न्स इट नेक्स्ट नेक्स्ट का मतलब होता है यह अथर लेफ्ट यह ठैट के लाई ठीकनर डूब यह पार्टिकुलर गुलर special role लोग रहे होंगे अपने जमाने के इन ही पर हमें जो भी करना है calculation करना है उपर वाली line में कुछ नहीं रखा हुए है चलो हम यहाँ पर बैठाना शुरू करते हैं हमारे पास condition दिया हुआ है लड़कियों के साथ कि कोई दो लड़के एक साथ ना बैठे हम क्या करेंगे कि पहले बॉइस को बैठाना शुरू करते हैं तो हम यहाँ पर एक काम ऐसे कर सकते हैं इंग्लीस में इंग्लीस वाला हटा दिया अभी देखो कह रहा है कि छे बॉइस है जिसमें से एक विसेस लड़का भी एक particular बॉइ भी तो हमने यहाँ पर बैठाना शुरू किया तो यहाँ पर हमने particular बुआय कर लिया यह जो कौन है हमारा particular बुआय है उसको बैठा दिया तो अभी हमारे पास कितने लड़के बच रहे हैं पांच लड़के बच रहे हैं ठीक है न कौन सा B1 B2 B3 B4 और B5 भैस अब इस पांच लड़को वो circular sitting में कितने तरीके से बैठाय जा सकता है कोई बोलेगा 4 factorial तो बहुत बीटेंगे ठीक है न क्योंकि PB जो है particular बुआय को मैंने fix कर चुका है ठीक है न तो अभी 5 लोग बचे हैं तो 5 बैठ जाएंगे अच्छा एक घटाया इसलिए जाता है क्योंकि वो fix भी हो जाता है न यहां पर ठीक है इसलिए एक घटाया जाता था लेकि यहां पर मैंने PB को fix कर रखा हुआ है तो 6 लोग थे एक लोग fix हो गया तो 5 को 5 factorial तरीके से बैठा सकते हैं अब आगे बात होई कि इस पार्टिकुलर गवाय के साथ लड़किया वो जो दो विसेश लड़किया है ताकि कोई दो विसेश लड़किया यहां पर देखना कोई दो विसेस लड़कियां यह जो विसेस लड़कियां है पर्टिकुलर गर्ल है यह विसेस लड़के मतलब इस वाले पर्टिकुलर गवाय के साथ नहीं बैठेंगी तो मैंने माल लिए कि जो वो पर्टिकुलर गर्ल्स है न वो कौन-कौन सी है वो जीव पर नहीं बैठेंगे बाई सब यहां पर यह दोनों नहीं बैठ सकती हैं तो कौन बैठेगा कौन बैठेगा जी 3 जी 4 जी 5 जी 6 छे लड़किया ना जी 6 यही बैठ सकती हैं चलो हम बैठाना सुरू करते इस वाले प्लेस को कितने तरीके से बैठाय जा सकता है तो आप बोलोगे कि चार तरीके से ठीक है ना मैंने बैठा लिया इस वाले पोस्ट को इसको कितने तरीके से बैठाय जा सकता है भाई एक बैठ गई है तो तीन तरीके से तो मैंने वो भी लिख लिया ठीक है अब बत ब जी 6 और G1, G2, इन लोगों के लिए कोई condition नहीं, तो यहाँ पर जो बैठ सकता है उसको चारों के लिए option है, G1, G2, G5, G6, तो चारों के लिए option है, तो मैंने ये भी कर लिया, यहाँ पर कौन बैठ सकता है, कोई तीन बैठ सकता है, मालों एक बैठा चुटा हो, तो तीन जाएगा ठीक है तो इसका ये आंसर है इसको आप simply solve कर सकते हो देख लो कैसे 5 factorial ये starting में था 5 factorial है ठीक है ये जो है 4 factorial है ठीक है ये जो है 4 गुड़े 3 था 12 12 को हम लिख सकते हैं 2 गुड़े 6 ठीक है अगर आपको ये बात नहीं समझ में आई तो एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा मैं जल्दी से फिर से बता भी देता हूँ कैसे मैंने पहले particular boys को बैठा लिया ठीक है अभी कितने boys बच गए पांच boy बच गए तो कितने तरीके से बैठा जा सकता है 5 factorial ठीक है न यहाँ पर कौन है B2, B3, B4, B5 और यह एक particular गवाय था तो यह भी 6 हो गया न कुल मिलके यहाँ पर कोई G1 और G2 नहीं बैठेंगी तो कौन-कौन बैठ सकता है G3, G4, G5, G6 यानि कि इसको भरने के लिए हमारे पास कितने उपाए है चार एक लोगों को यहाँ पर बैठा दिया तो अब इसको भरने के लिए हमारे पास तीन उपाए बच दो तो गुड़े मैंने तीन कर लिया ठीक है न? मालो G1, G2 नहीं बैठ सकती तो G3 को बैठा दिया, G4 को बैठा दिया अब बच कौन गया? G1, G2, G5 और G6 इन चारों को चार जगह पे बैठाना है यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे चार फैक्टोरियल तरीके से बैठा सकते हैं यही इसका आंसर था इसको हटा लो देखो, मैंने चारती यहीं 12 को लिख दिया, दो गुड़े 6 और 6 को इसके साथ मिला देंगे तो क्या हो जाएगा? 6 फैक्टोरियल गुड़े 4 फैक्टोरियल तो यह रहा आज के कुस्ण नहीं सरा ठीक है? और कुछ कुस्ण मुझे मिलेंगे अच्छे खासे तो सर्कुलर स सिटिंग पर करा दूँगा, otherwise मैं या इसके बाद कॉम्मिनिशन स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है? ठीक है न? चलो, इसके लिए भी इतना है, thank you